अब हम आपको सागर धनकड हत्याकान की आरोपी ओलंपियन पहलवान सुशील कुमार का एक वीडियो दिखाने जा रहे हैं यह वीडियो चार-पांच मई की दर्मियानी रात का है यह एक्स्क्लूसी वीडियो जीनियूस के पास है इस वक्त आप देख रहे हैं इसमें आप देख पारें कि एक शक्स जो है वो सफेद रंग की गाड़ी है और एक शक्स जमीन पर लेटा हुआ है जिसको चार से पांच लोगों ने घिरा हुआ है जो सफेद रंग की टी-शिट पहने जिनकी बैक आपको नज़र आ रही है ये सुशील कुमार पहलवान ओलंपिक सुशील कुमार इसलिए सवाल है कि हत्या वाले वीडियो में सुशील कुमार क्या कर रहे हैं देखे उनके हाथ में एक डंडा है गाड़ी का दर्वाजा खुला हुआ है एक शक्स जमीन पर लेटा हुआ है ये सागर धनकड है और ये चार ये देखे आप आसपास कई लोग है ये सुशील कुमार जिनकी बैक आपको नज़र आ रही है पीछे की तरफ उनके आसपास कुछ लोग है जमीन पर एक शक्स लेटा हुआ है सागर धनकड ये चार और पांच मैं की देर्मियानी रात कई ये ये देखे हाप में पिस्टल भी समभावता नजर आ रही है कुछ लोगों के हाथ में पिस्टल भी इस वीडियो में हाला की धुंदला है क्लियर नहीं है लेकिन हात में पिस्टल नजर आई है ये देखे ये शक्स जो जमीन पर लेटा हुआ ये सागर धनकड है जिसको चारों ये देखिए ये जो शक्स निकला इसके हाथ में पिस्टल है पिली टी-शिट जिस शक्स ने पहनी हुई थी ये जो अभी निकला उसके हाथ में टी-शिट और ये जो शक्स आपको नज़र आ रहा है ये ओलम्पियन पहलवान सुशील कुमार और हत्या वाले वीडियो में ये क्या कर रहे हैं ये सवाल है इस केस में कई लोगों की गिरफतारी हो चुकी है च्छतर साल स्टेडियम के अंदर की मारपीट का ये वीडियो इससे पहले तस्वीर सामने आई थी लेकिन अब ये वीडियो भी सामने आ गया है मतलब मुश्किले बढ़ रही है अब डंडा सुशील कुमार के उनी के साथ एक ये शक्स जिसके हाथ में पिस्टल चार से पांच मई की राच छतर साल स्टेडियम मारपीट मारपीट के बाद रेसलर सागर धनकड की मौत हुई उनको इतनी बुरी तरहां से पीटा गया उनके साथियों पर हत्या का आरोप है ये जो जमीन पर लेटा शक्स आपको नज़र आ रहा है ये हैं सागर धनकड और वाइट कलर की टी-शट में जो बैक नज़र आ रही है वो ओलंपियन पहलवान सुशील कुमार है सोचिए ना देश की मिट्टी से पूरी दुनिया में लोक प्रिये होने वाले पहलवान सुशील कुमार ने आज ये नाम कैसे मिट्टी में ही मिला दिया है